अगर आपको दिल्ली के कॉलेज और आपका काम का कॉलेज निकले और आपका इधर ही कहीं हो और अगर आप नहीं देख रहे हैं तो हो सकता है कि आप एक बहुत ही अच्छा खासा चांस मिस कर दे तो चलिए मैं पहले दिल्ली के कॉलेजों के बार में थोड़ा सा एक्स्प्लेइन आपको कर देता हूं देखिए अगर आपको दिल्ली के कॉलेजों में अडमिशन लेना है तो आपके पास जो मेजर जो मेजर च पहला इसके लिए काफी अच्छी परसंटाइल चाहिए आइट के लिए अच्छी परसंटाइल होनी चाहिए दूसरा जोसा के तुरू एक और कॉलेज मिलता है जिसको मोलते है जे एन यू आप जैनियू का इंजिनेरिंग वाला कैंपस भी चल रहा है पिछले 2018 से ही साट हो ग नहीं लगता बतानी की कोई जरू होत है दूसरा आपके पास आता है जाक दिल्ली तो अब जायक दिल्ली के जो बेसिक कॉलेजिज है पहले तो इन में अध्मिशन के लिए अच्छी परसंटाइल चीए ठीक है हालाग इंटी डिल्ली से अच्छे कॉलेज जैक दिल्ली में आपको मिल जाएंगे, एक है आपका NSUT, दूसरा है आपका DTU, तीसरा है आपका IIID Delhi, और चौथा है आपका IZDTU, यह चार यहां के बहुत फेमस कॉलेज हैं, जिसमें से IZDTU सिर्फ और सिर्फ लड़कियों के लिए है, तो आप अगर जेही में देर हो तो आप जोसा में ब हो ना, तो जाएक दिल्ली में होम स्टेट वालों को बहुत तगडा फायदा होता है, पचासी परसेंट सीट रिजर्फ और इसके बाद एक और इसमें कॉलेज है, DSEU, डेली स्कल अंट्रपन्योशिप वाला, ठीक है, एक पांचवा कॉलेज है, तो एक तो दो तरीका है, इसमें भी बैठने के लिए, अगर आप आउटसाइडर हो, आप देली से नहीं हो, तो आपकी परसेंटाइल बहुत अच्छी होनी चाहिए, यू मस्ट हब गुड परसेंटाइल, और अगर आप देली से हो और आपके 90 परसेंटाइल प्लस है, तो डेफिनेटली बैठो, अ हो है आपका GGS IPU, अब यह मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जो नेशनल कैपिटल डेरेक्टरी में है, जो कोर देली में है, मैं NCR की बात नहीं कर रहा हूँ, NCR में तो फिर भाई, NCR के प्राइवेट कॉलेज जाला गया है, उनके बार में भी आपको थोड़ा पहले आइडिय होगा, कौन-कौन से टॉप के कॉलेज हैं, काउंसिलिंग प्रक्रिया क्या है, अब चुकि जीजिए साइप्यू का फॉर्म चल रहा है, एक यूनिवसिटी है, जैसे यूपी में एक टेवी उनिवसिटी है, ऐसे देली की जीजिए साइप्यू, गुरू गुबिन सिंग, यूनिवसिटी है, जिसमें बहुत सारी कॉलेज एफिलियेटेड है, बहुत सारी गॉर्मेंट और प्राइविट कॉलेजों का फिलेशन इसी यूनिवसिटी से है, अगर आप यहां से बीटे करते हो, तो आपको जो डिग्री मिलेगी, यह बात ध्यान रखिया, अब मैं अ रजिस्ट्रेशन फर्मी चल रहा है, आप इसमें बहुत सारे गुट कॉलेज़ भी हैं, बहुत सारे ठीक कॉलेज भी हैं, लो पर्सेंटेल पर मिलने वाले, कुछ एवरेज कॉलेजemy हैं, और बहुत सारे ऐसे कॉलेज़ जो बिलकुल भी वर्धी नहीं आपको बिलकुल पूरी counseling crystal clear हो जाएगी, अब देखो मैं हर एक point पे, हर एक point पे, एक ही बात को 10 video बना के नहीं बताना चाहता हूँ, क्योंकि इतना time ना तुम्हारे पास है, ना मेरे पास है, मेरे बीडियो हो सकती है थोड़ी सी लंबी हो, बट पूरा accurate, इस counseling में बैठने के लिए जो आपको information आपको बैठने सपले जो आपको information होनी चाहिए, और definitely आपको मिल जाएगी, तो यह आपके आपके ऊपर है, कि आप किसी ऐसे ब्यक्ति की 10 video देखना चाहते हो, या फिर किसी ऐसे ब्यक्ति की एक video देखना चाहते हो, जिसमें सारा कुछ crystal clear हो जाए, यह आपको बार बार भ किसी ऐसे ब्यक्ति करते हैं, और आप इसमें इलिजिबल है कि नहीं है, और आपका यहाँ कहीं admission हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, अगर इसमें कोई point अगर छूट भी जाता है, तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजेगा, मैं next किसी वीडियो में उसको include कर लूँगा, म कुछँ हो दिली noi कि शुख और अगर डिमेन का जार, जैसे आपका यहाँ कुछ और भी प्राइवेट कॉलेज्य युक्ट से और इसमें से घुगा। कि आप NCR में भी देख सकते हो, NCR में कुछ colleges AKTU के थुरू भी हैं, कुछ colleges जैसे JP वगरे नोडवेड़ा में हैं, JP हो गया, आपका Bennett हो गया और आपका शुनादर हो गया, SRM की बहुत सारे colleges हैं, मैं इस पर बात नहीं करना चाहता, मैं इस पर अल्रेडी बात कर चुका हूँ कि टॉप प्राइबट कॉलेज इन डेली कौन से हैं, तो आप इसे देख लिजेगा, लेकिन यह कुछ टॉप की काउंसलिंग सें, जिससे दिली के कॉलेजियों में अडमिशन मिलता है, अब जामिया का भी लास्ट आने माला है, और हाँ एक चीज़ इंपोर्टेंट कर लि काउंसलिंग कराना पड़ेगा, और साथ ही साथ, डियू ने तीन ब्रांच से और एक और इंजिनरिंग डिपार्टमेंट बनाया हुआ है, जिसमें कम्प्यूटर, इलेक्ट्रोनिक्स और इलेक्ट्रिकल, इनकी बढ़ाई कराई जा रही है, और इस पे भी लोग रैंक पे एडमिशन हो जाता है, और वो भी डियू के पोर्टल से ही, उसके भी रेजिस्ट्रेशन, इसकी भी काउंसलिंग डियू के पोर्टल से ही होगी, जब होगी ता मैं आपको बता दूँगा, तो यह कुल मिलाजुला के दिल्ली में एडमिशन लेने के रास्ते थें, जिसमें आप अभी जिली डियू का रिजिस्ट्रेशन करवाएंगे, कितना रुपए डेके पंद्र हॉर रुपे मोन अब जइमेंट 2 का रिजल्ट kissing ना, अपको मैं आपको गकम्सलिंग करने पड़ेगी, आप काउंसिलिंग के टाइम पे एक हाजार जीजसाइपी वाले चार्ज अलग से लेंगे तो टोटल जो आपको काउंसिलिंग के पाटिस्पेट करने का खर्चा आएगा वो पच्छिस सो रुपाय आएगा पिछली बार जिन लोग ने रजिस्ट्रीशन नहीं भी कराया था उनको इनोंने बाद में रजिस्ट्रीशन करने का मौका दिया था ठीक है इलिजिबिल्टी क्राइटेरिया यही है कि भाई साब बच्चा 12 में होना चाहिए 12 पास आउट और कम से कम इसके 55 परसेंट मार्क्स फिजिक्स कमेस्ट्री एंड मैथमेटिक्स होना चाहिए ठीक है और साथी साथ बच्चा इंग्लिस में पास होना चाहिए वी धान रखि अब उसके अलामा यही आप जेए में दिये होने चाहिए लाइक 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 दिस तिंग्स अब अगर कई लोगों को डाउट लगता है कि सार आई प्यूमें अडमीशन सी वीटी से भी तो हो रहा है तो मैं आपको बता देता हूं कि जो आई पी हुए उसमें हो रहा है बीटेकिन बायोटेक और कुछ ऐसी ब्रांचेज में हो रहा है अगर आप कंप्यूटर साइंस इलेक्टरोनिक्स इन सारी ब्रांचेज में अडमीशन लेना चाहते हो तो आपको जेए मेन ही देना पड़ेगा यह सी वीटी से आपका काम नहीं चलने वाला है यह आप धान से नोट करके रख लीजिए अब हम बात करते हैं भाया इसमें का प्रक्रिया गया है तो अभी आप रजिस्ट्रेशन कर लो बाद में रिजल्ट आने के बाद जब कांसलिंग शुरू होगा तो मैं आपको बताऊंगा और उसके बाद से इसमें ध्यान रखिएगा 85% सीट दिल्ली वालों के लिए रिजल्ट है और 15% सीट बाहर वालों के लिए बाहर वालों के लिए हैं सिर्फ बाहर वाले 15% सीट में ही एडमिशन लेंगे लेकिन इब यह बात आप ध्यान रखिएगा टोटल पिछली बार जो हुआ था उसमें से तीन राउंड मतलब सब्सक्राइब करते हैं उसमें होम इस्टेट और अधर इस्टेट का कोई रिजर्वेशन नी रहता है उ मामला खतम रहता है मतलब इस पॉर्ट राउंड में बाहर वाले बच्चों को काफी जादा फायदा हो जाता है और रेगुलर राउंड जो होते हैं इस पॉर्ट राउ को जब एक वालेज की लिस्ट थे हैं व्युम्य टाइब वैसे तो यहां पर आट जो को हमने तीन क्टेग्री वाटा एक तो भाइसाब गॉवर्मेंट और एक प्राइवेट लेगिन जो देली नेशनल टरेक्टरी में आते हैं और नेशनल क्यापिटल टरेक्ट्री में आत उसके बाद USR, USR, USIT का सेकेंड केंपस है, जीजेसाइब का सेकेंड केंपस है, यह नया नया बना हुआ है, और दीसरा एक केमिकल वाला केंपस है, यहाँ पर केमिकल इंजिनरिंग ही पढ़ाई होती है, और प्राइबीट में जो सबसे अच्छा कोलेज है, that is महाराज अगर सबसेंड करते हैं, अब सबसेंड करते हैं, यहाँ आपर से नीचे जांगे लोगों को के पाता है, और इसका हमेशा बच्चों को भुगतना पड़ता है। अब यह हो सकता है कि स्क्रीन पर मैंने जो लिखा है वो तुमें दिखना रहा हो चलो कोई नहीं देखो इसमें तीन तरीके के गॉलेज हैं गॉवर्मेंट एक प्राइवेट ओभी यह वाले प्राइवेट जो एंसेटी डेली में है और दूसरा जो एंसी आर में जो घार मिलती है घार कोई अधर स्टरवीशिये तो उसको भी रेजरिशन दे जाएगी जर्ब हमारा लाइ असा हुआ है कि और जाते हैं तो वहां दूसरी स्टेट पॉरी देयोसिये नहीं मिलता है पर जैग दिल्ली और जैग आईए आई पी उ मतलब दिल्ली यह चंडीगड यहां पर क्या होता ना कि यहां पर अधर स्रेट वालों को भी रिजर्वेशन मिलता है मतलब अगर मैं यूपी का हूं मैं दिल्ली में जाओंगा तो आउटसाइड ओबी-सी मैं मैं मुझे रिजर्वेशन दिया जाएगा या फिर अगर मैं एसी का डिगरी हूं और मैं यहां जा रहा हूं, तो मुझे आउटसाइड SC में रिजर्वेशन दिया जाएगा, यह बात ध्यान रखिएगा, और यह सेम चीज आपको जाक शंडिगर में होता है, हलाकि यहां पर OBC का रिजर्वेशन नहीं है, पर SC का, ST का इन सब का रिजर्वेशन है, और इन SCST, Defense और PWD का रिजर्वेशन है, अगर आप Defense person हो, तो आपको Jack Delhi, GGS IPU, Jack Chandigarh इन सारे काउंसलिंग को बिल्कुल भी नी छोड़ना चीए, यहां पर काफी अच्छा रिजर्वेशन होता है, definitely you should try these काउंसलिंग also, और जो बाहर के colleges हैं, वहां पर भी इनका रिजर्वेशन आ और अपर आउटसाइडर का भी यही रिजर्वेशन है, अब एक छीज आपको एक ध्यान रखना है, कि जो minority institution है, जैसे Guru Tegh Bahadur, Sikh minority का institution है, तो यहां पर क्या है, यहां पर minority वालो का तो चलिए, हम कुछ कॉलेजों को देखते हैं, जो GGS IP को जो कॉलेज है, अब देखा अब जो यहां का सबसे बेस्ट कॉलेज है, that is, USICT 1999 में बनाए गया था, और इसको जो affiliation मिला है, GGSIPU से मिला हुआ है, और अगर मैं tuition fees की बात करूँ तो that is 138,000, 138,000 और hostel fees पच्चाश दर क्या सबस्पास आपका पड़ेगा, यहां पे dual degree है, और अगर आप बीटे की बात क क्यूट करना चाहते हैं, तो क्यूट भी कर सकते हैं, इसके बार में आप और इंफॉर्मेशन इनके official website से जरूर ले लिजेगा, मैं बात करता हूँ कि इनकी भाई किसा आप कितनी गई थी, क्योंकि cut-off is very important, college चाहें जितना भी अच्छा हो, पर हमें मिले तब तब तो अच सब्सक्राइब करते हैं, तो अच्छा है, मैं आपको दिखाऊंगा, अगर मैं आउटसाइड डैली की बात करूं, तो आउटसाइड वालो को 97 प्रसेंटाइल, मतलब 22,000 राइंक पें के लिए computer science बंद हो गया था, और इंसाइड वालो के लिए 42,000, देख रहो, मतलब क्या लिए है, अगर मैं EC वालो के लिए बात करूं, मैं जनरल क्टेगरी का डेटा बता रहा हूं, जनरल क्टेगरी का बता रहा हूं, परसेंटाइल गार इतना 93.8 था, तो लास्ट यर मिल गया था, लग बग 93.8 प्लस पे EC मिल गया था, और आउटसाइड वालो को 96% मिला था, आप किसी के 97 या 95% होंगे, तो मैं उसको USICT लेने के लिए कहूंगा ही नहीं, क्योंकि मेरे नेजर में इस से भी बड़ी अक्वालिज उसके लिए हैं, अगर मैं Information Technology की बात करूं, तो that is Home State वालों को 95 पे मिल गया था, और Outside वालों को 97.4 पे जाके मिला था, तो आप देख सकत हो कि भाई, Home State अगर किसी ने 12th Delhi से कर लिया है, चाहे हो domicile कहीं का भी रखता हो, doesn't matter, अगर आपने 12th Delhi से कर लिया, तो आपके लिए कितना ही ज़्यादा फादा होने वाला है, USICT में NIRF data बोलता है, इनका 10 लाग का Average Package है, जो कि बहुत अच्छा Package माना जाएगा, अग इसका बात करता हूँ, that is USR, माही सब यूएसर का जो क्यामपस है, वैसे तो बन गया है, और काफी सही बना है, 18.75 का, इस्टैबली सभी 2021 में किया गया है, और इसका भी mode of admission वही, जिएस, मतलब जेमें के कांसलिंग से ही, इसका बी एडमीशन होने वाला है, और इसमें टो AI and Data Science, AI and Machine Learning, Automobile and Robotics, Industrial and Internet of Things आपको यहां पर मिलने वाला है, और अगर मैं कट आफ की बात करो ना, तो इनकी यहां AI DS जो है, आपको लगबग लगबग दिल्ली वालों को 90 पर सेंटाइल पर लगबग मिल गया था, एक लाग सत्रह हजार रैंक तक मिला था, AI ML एक लाग तैस तक पिछले साल मिला था, 87.9 पर सेंटाइल तक, Automotion and Robotics दो लाग 12,000, 81.4 पर सेंटाइल तक मिला था, IoT दो लाग 15,000 तक मिला था, 81.3 पर सेंटाइल पर सेंटाइल पर भी मिल गया था, अगर मैं आउटसाइड देली के लिए बात करो तो भाई साफ देख लो किसमत फूटी कर देख लिए, 59,000 बें का AIDS बंद ओ गया, अगर किसी का 59,000 था हुझे तो मैं उसको कहूंगा इनी कि तुम यहां पर USR में जाओ क्योंकि ओपिसली इस से बेटर कॉले हो डिसरव करता है इस रांक पर पर जादेतर बच्चों को पता निं होता है बट कोई बात कि अगी का है तो तो दाटीज यूसीटी सतर हजार पर येर फीस है अगर में बीटे केम टेकी बाव यहां बात करों तो यहां पर यहां पर बावान और थीस एट्स है आप में बात करता हूं यह यहां पर ग्यामिकल तो 74-75% पर होमस्टेट को इज़ेल ही मिल जाता है और केमिकल 78% पर 78.4 पर लास्टे लगब लबग मिल गया था और इनका कट आफ है कट आफ पे जादा फोकस करो एपर सेंटाइल मैंने जस्ट तुम्हें समझने के लिए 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 क्योंकि तुम को रिलेट कर पाऊगे अब चुकि इस बार क्या है कि इस बार नंबर अफ कोनिडेट साद जादा है कि 70% क्या कहते हैं 78% 76% पर बने तो यह बात तुम धान रखना है क्योंकि इस बार नंबर अफ कंडेटिस का है जादा है तो परसेंटाइल वेरी करेगा लेकिन फिर भी अगर तुम इस परसेंटाइल के अंदर आ रहो तो तुम्हें अपलाई करना चाहिए क्योंक से जादे कंपनीज आई थी और पच्चा से जादे इनको इंटर्शिप मिला था ओएंगी सी हिंदुस्तान पेट्रोलियम ईयले सारी के सारी जो है ना पी एसी उस है मैं तुम्हें बता देना चाहता हूं अब नेक्स्ट कॉलेज यहां से अपने प्राइवेट की सारी की सारी कॉंसलिंग से भरी जाएंगी कंसिलिंग से असे जाने के साथ साथ उसमें भी उस के लिए हमन से ने और बाखी 15% सीट में बाहरवालों को एडमिशन दी जाता है अगर लास्ट राउंड रेगुलर राउंड के बाद अगर फिर भी सीटे बज जाती है तो इस पेसल राउंड कराया जाते हैं और इस पेसल राउंड में सबके लिए ओपें टॉड होता है कोई भी आ सकता है अब सबके अगार शृष इस अब करता है ऐघंट के चलता है ऑजसे घ्तुमा पर वार यह प्लस में अगर आ अगर वारा तुम पर निपेस पर अडाल प्लस पीड़ में और अगर अंधर तुमधर अगर अगर दिली के बढ़ बेगा यज्ड टुमार अगर अगर अन्धर अग् बाहर के हो तो कम से कम 95-96 आपको लेकि आना ही पड़ेगा ट्रिपली में अंदर वालों का 82-83 परसेंटाइल पर एड्मिशन हो गया था लास्ट येर और इस साल कम से कम 93-94 परसेंटाइल तो आप एकस्पक्त करो ही करो तो आप देश सकते हो एक बार आप डेटा से भी मैच कर अई इनका एन आयर डेटा है इनका एवरेज पाकेज 6 लाग के आसपास का है और नंबर आप फिस्ट्रेंट 989 यह जिसमें से 849 बच्चे प्लेज़ हो गया और मेडियान सेलरी जो है 2023 की 8.24 ती जो की अच्छा था प्लेश्मेंट रेशियो भी पिछले साल के नायर डेटा और यहां पर आते हैं और एक अच्छा उप्शन हो सकता है अगर आपको एक वालेज मिल रहा है तो आप देख सकते हो अगर इसके अपर इसे बढ़िया जोच करना भी एक कला है हो सकता है कर देखता हूं बहुत सारे बच्चे बहुत सारे पैरेंट्स एक सही कॉलेज का चुनाओ नहीं कर पाते हैं हो सकता है कि उन्हें इससे बढ़िया कॉलेज मिल सकता था पर उन्हें इनफॉर्मिशन नहीं थी इसके वज़े सी नहीं ट्राइए नहीं किया और एह लोग एक कॉलेज में मतलब ठीक है चल रहा है काम ऐसा जबकि मैं मानता हूं मेरा मानना है कि हमेशा अपने राइंक को बैस्ट वे में यूटिलाइज करो उससे जितना बढ़िया कॉलेज पा सकते हो कोशिश करो कि उतना बढ़िया पायजा है और हम लोग कांसलिंग भी कराते हैं अ बर यहां कोर्श में आने के बाद आपको बहुत सारे कांसलिंग को्रसज दिख जाएंगे और आप अगर आए-प्यू की कोशलिंग कराना चाहते हो तो आप हमारे यहां से counseling program भी buy कर सकते हो और हमारे counseling program को भी join कर सकते हो तो एक कुछ MAID के बारे में था और यह रहा अपना MSIT का data MSIT अल्रेडी में इसके बारे में भी बता चुका हूँ स्क्रीन पर है आप देख सकते हो काफी MAID के बाद सबसे ज़्यादा दूसरा अगर किसी का demand है तो that is महराजा सूरजमल और इनके cut-offs है cut-offs आप एक बार देख लीजिए और यहां पर काफी अच्छी कंपनिया आती है और आप यहां पर अगर इनका median salary देखोगे अगर देटा के इसाफ से तो 6.5 है यह लोग बोलते हैं कि अवरे सेलरी 8 LPA है है यह सेलरी असी लाग है और 12 बच्चे को 22 लाग का पैकेज यहां पर Amazon ने लास्ट यह दिया था और एक बच्चे को 30 लाग का पैकेज मिला था आपको 24 LPA का पैकेज मिला हुआ इसको इसके अलवा एक इसके कुछ क्रोज इंस पॉंस है और स्कॉलर्शिप में एक कभी जब इसका फॉर्म का डेटेल वीडियो बनाऊंगा तो मैं बता दूंगा और इसके अलवा मैं तीसरे कॉलेश की बात करूं तो तो आप इसके आप इनका फी स्ट्रॉक्चर और केमपासिरिया देख सकते हो चुकि वीडियो बड़ी हो रही है तो मैं जल्दी-जल्दी आगे बढ़ता हूँ आप एक बर इनका कटा फेनलेसिस देख लो और जिस भी कॉलेश के बार में आपको पूरा जानना हो पूरा कच्छा बॉक्स में नाम कमेंट में नाम पिन करो चाहें ओ जीज़ आई वीडियो को या कोई भी कॉलेश हो अगर नाम पसंदा है तो जरूर उस पर एक वीडियो संदिप भाया तुमारे बना देंगे तो यह बीपी आईटी के बारे में था अगर आपको लगे कि भाया इन सब पे सांद इना मरे दाइह of जलॉर संदिप और संदिप भी ब्हा रहान तो इसे भी देख सकते हो अगर आपकी प्रसेंटाइल का आफी लो है तो भारती बीढ इंसके सांद के बादि के बाद आता है गुरू अख हो अपना डाक्टर अखलेस दास में भी बहुत लो रांक्ट अटमीशन हो जाता है अब यह जो कॉलेज जन्हें यार बड़े स्कूल जैसे मेरे को लगते हैं क्योंकिन का कैमपस एरिया चेकर आठेकर भाई आठेकर शेकर में तो हमारे यह स्कूल होते हैं सरकारी स्कूल में पह पहले पिछले साल का बना चुका हूं इस साल जब फॉर्म आएगा तो अगर आपको सारा को समझ में आ गया हो कि हमें कॉलेज के बारे में मुझे बेसिक आइडिया आ गया कि कौन से यहां के टॉप के कॉलेज हैं काउंसलिंग कैसे करना है रजिस्ट्रेशन कब होना है तो आपको आपको वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दिया सब्सक्राइब कर दिये तो चली मिलते नेक्स वोड़ा में तब तक लिए बाबा चाटा एंचाहिंद